तो जब अगर इस तरह के आरोप लबारी है, तो कहीं न कहीं कुछ में कुछ तो हुआ पार, किस्सा हुआ होगा, या कहीं कुछ छोटी मुटी कहा सुनी, इस तरह से कोई सीन हुआ है? मेरे साथ तो कुछ नहीं हुआ, हस खेल के थी बच्ची मुझे मालूम भी नहीं है, मतलब नहीं आप डांस के बारे में जानते हैं, मैं वहां रियरसल इसले कर मुझे आता नहीं है, तो वह रियरसल हो रही है, तो मैं वहां खड़ा रहूं तो उसमें मुझे पता चले, मैं इ एक तो पहले भाई मैंने टच कप किया मुझे नहीं याद क्योंकि पूरे गाने में उन्हें मुझे उनको छूनाने मैं दूर भगता हूँ तो रियर्सल में वो कई गुंजाईश नहीं थी मुझे लगता है कि गलत है इसा senin airdre मुझे लगत में अंचे उर्क घुर्ष कुहारहे बर्सों में सिर्फ इजत कमाई है और बुरा लगता है इससे कोई कहता है तो इसा ना कहेप बेहतर है ऐसे कोई बात घटी ही नहीं है जिसका तो जिकर कर किसे करो तो थे मुझे ए दो करो किस से करो header करो मुझे । == कुछ मुझे कहना हैं तो मैं रहो लेगी मुझे पता चला कि ऐसे ऐसे उन्हों जो बै treadmill którą किया है तो मुझे क्या जरूरत है मेरा तो कई सम्बंद ही नहीं है मुझे आके काम करना आई या मेश करके चला जा रहा था बाकी बात पूछनी थो आप पूछनी तू आप पूछ और अप्रोड़िसरली डिरेक्टर को पूछ सकते है डान्स डिरेक्टर को पुछ ते अमेरा नाम कह कर देने कि शर्मिंदा कि आ बाटीफ के रहा है जब आ बाट टाइम डेरी जी मुझे नहीं पमना बें जुड़ा है लुदाह को मत आशे विए इसे खाली अपम नदेश़ार बम उद खल ए बना को खलो इनको क्या लगा वो नहीं है यह जो आरोप है वो गलत है मैं सिर्फ इतना कहूंगा मुझे इस बारे बेज जादा बोलना मुझे घिना रही है नाना बता है कि पहले दिन नहीं आखरी दिन की बात है आप जो कर रहे है वो जो परसू की बात है तो मैं तो चला गया शुटिंग नहीं हो रही है उसके बाद क्या हुआ मुझे मालूम ने मैं तीवी पे देखा कि कुछ गड़बड हो गई है मुझे मालूम ही नहीं था नाना जब आप गए ते यहां थोसे दिन सेट पर सारे राक्शन को क्या हुआ यहां पर दूसरे दिन मैं आया ही नहीं कि अजाया है मुझे तो कोई संबंद ही नहीं आता ना इस बाद से उनकी कुछ अन्बन हो गई उन्होंने अगर तय किया है उनके बदले कोई और काम करेगा मैं तो इस फिल्म का एक हिस्सा हूँ और मैं काम करना हूँ वो जो भी बोलेंगे उनके साथ मुझे काम करना है रही बात मुझे दो दिन जयादा रुकना पड़ा जो मुझे जाना ता कहीं लेकिन दो दिन जयादा रुकना पड़ा ना बड़ बात ऐसी क्या हूए कि उनको यह तक भी कहना पड़ा कि सीनel आटिस्स के हैं उन्हें इस तरह से हरकते नहीं करनी चाहीए सैका कोई कुछ होगा तो इतनी लोगों के सामने हैं कही मैं कहीं बहार तो नहीं कुछ कोछी के दिद एक में। तो रखी सामने आगे दुको सब्केता है नहीं हो गया गाना पूरा हो गया आइस पर इस पर आपको फिर एक बार कहा दू कि मुझे इस पूरे इससे बहुत गंदा लगा पैटीस साल में मुझे किसी ने इसा गंदा कहा नहीं था मुझे बहुत बुरा लगा अच्छे एक दुख आपको जरुर होगा जैसे कि अच्छे ने बाद में बेटी आपको आपको का अपने कहा भी कि मैं उसको बेटी कहा करता था मैं पहले दिन से वही कह रहा था था जो जो प्र इस पूरे जो कुछ घटा है उससे बहुत अच्छा नहीं लगा अब सोचो मुझे करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए आप सोचो ना तनुष्री आपसे उनलों में बहुत चोटी है एक क्या नसीनत आपको देना चाहिए अगर मैं कुछ कह दू तो अच्छा नहीं होगा मैं अभी भी कहता हूँ बच्ची जैसी है उसको समझना चाहिए इसे किसी पर आरोप लगाना अच्छा नहीं है मैं सच कहता हूँ मेरा काम क्या है काम करना मेरा डिरेक्टर कहता है कि यहां तो डंस डिरेक्टर थे कि आपको यह करना है मैं डंसर तो हूँ नहीं तो मैं रियर्सल ज्यादा करूँ तो और मैं जो असिस्टन्ट है उनके साथ रियर्सल करता था अब बाकी क्या बाते घटी है उसको मैं कैसे जानूँ एक आपसे सवार बिल्कुल जाना चाहिए यहां पे तफे बनुकि गाड़ी बाड़ी तो कुछ तो अफसोस जरूब हुआ होगा बिल्कुल पूरा जो घटा है उससे मुझे बुरा लगा है जो कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा नहीं होना या ऐसा क्यों होता है अभी आप आये परसु में जा रहा था किसी ने मुझे कैमेरा लेके पूछा मैंने का मुझे कुछ मालूम ही नहीं है क्या हुआ है अब इ आप से यह बात करते हुए हमें भी बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है कि आप से वाकिष है लेकिन मजबूरी है नहीं आप मजबूर किया है आप ऐसी भी बात आज उनों ने कही कि मदब गणेश के साथ मिलके इस तरह का कोरियोग्राफ किया गया कि अरे बाबा मैं नहीं जानता है गणेश और हमारे डिरेक्टर साब जो है उनको मैं गणेश को मुझे मालूम ही नहीं है आज भी आप देखो मुझे कुछ नाचना नहीं आता है गणेश के कोरियोग्राफी की आप बात कर रहे है तो आप ऐसी बात कर रहे है जैसे मैं बट अब राखी आगे और राखी तो बहुत पास डाल से डाल मिलाने में राखी के साथ कास्तोर थे थोड़ी तकलीफ है या तनुश्री के साथ तकलीफ नहीं है तनुश्री के साथ भी बिल्कुल तकलीब नहीं थी राखी के साथ भी तकलीब नहीं और भी कोई होगा तो भी मुझे तकलीब नहीं है पर कहीं ऐसा लग रहा है कि राखी का उपरेशन दादा करते हैं डाल या इस तरह से यदे टनुश्री हुआ इसे नहीं, कि तैनुश्री भी अच्छा का उपरेशन कर रही थी, । पहले तिन दीन हमें कोहीं दिकत नहीं थे, तनुश्री नहीं के अच्छा किया था, कोई लेगों बुरा नहीं किया, बहुत अच्छा किया था, हलाकि हसते- अगर तीन दिन पहले उन्हें दिक्कत होती मुझसे तो मुझे कह जाती ही यह ऐसी बात अच्छा यह एक बात हट करके पूछना चाहेंगे काफी सेंसिबल सिनिमा अपनी किया है पहले प्रिशले कई सालों से हम देख रहे हैं कि मतलब अग्लफ मास्टर हो या फिर वेलकम हो आप मतलब डांस वांस करना भी शुरू कर दिया आपने नहीं नहीं डांस नहीं करना चाहता है यह जो हमारे प्रोडूसर डिरेक्टर है वो मुझे वो शायद तेड़ा बखा नाचता हूं तो उनको बढ़ देखते हुए ज़रा हसी आती होगी शायद तो इंजोई करते हैं आप डांस करते हैं मैं जो भी काम है मैं एंजोई करता हूं वगर नहीं करता तो मैं करता ही ना इस मुद्र पे किसी का लॉस हुआ है किसी का गेन हुआ है पट पबिसिटी या पबिसिटी मिल गई है मैं बटे तुमको एक सवाल कुछ ताम पैतीस साल के बाद ऐसे घिनावनी publicity के लिए मैं कुछ करूंगा मुझे जरूरत है तुझे लगता है पूछ तुन्हे मुझे सवाल किया बिटे पूछना मुझे जरूरी है मेरी फिल्म अगर ठीक है तो उसके बल्बूते पे चलेगी अगर अच्छी नहीं है तो गिर जाएगे उसके ल और मंडूर मश्ति पास्वा झाल आल है मुझे समझ में आता है यह बात क्या है मेरे समझ में मेठी में अगर को इा बात तुम्हारी मुझे अच्छी नहीं लगती तो तुम्हारे साथ में में बात करूंगा ओग ilm lai、 लेकिन मुझे नहीं मालोम मिजह यो नहीं जैसे लित जो आम आदमी जो इतना ट्रामा हो गया, जो भी मुद्दा जो भी रहा हो देखो, मैं जानना चाहूंगा, मैं चाहूंगा कि आप लोग मुझे उस वजे से जाने की मैंने कुछ अच्छा काम किया ऐसी घिनाओनी बातों के लिए नहीं शुटिंग कर रहा था, मुझे जो इसमें पता चला मुझे आज तो मालुम भी नहीं है, वजे क्या है और उनको रिप्लेस किया गया, वो भी मुझे मालुम नहीं था वो वहाँ ठहरी नहीं, इसलिए इनोंने रिप्लेस किया उनको अब ही मेरा तो काम था उनके साथ स्टेज पर और वहां मुने कौन सी बत्तमीजी की है हमारे समझ में नहीं आता इतने तक्रीबन हजार लोग है उनके सामने हो रहा था मुझे एक तो गंदा लग रहा है कि ऐसी सफाई मुझे देनी पड़ती है पैतीस साल हूँ मैं इंडस्टी में कभी किसी ने मुझे ऐसा गंदा इल्जाम नहीं लगाया और ये बच्ची क्यों कहते है मेरे समझ में नहीं आ रहा हलाकि मैं आप किसी को भी मिलने वाला नहीं था लेकिन ये इंसिस्ट कर रहे थे हमारे डिरेक्टर, प्रोडुसर, डांस डिरेक्टर, असिस्टेंट्स कि सर बहुत गंदा बोला गया आपके बारे में ये बच्ची को समझना चाहिए क्या बोल गई है तो जैसे कि उनसे पहले थे तीन दीन भी पहले शूट किया थे चौथे दिन जसे न आफरी शूट होने वादा तभी सारा इंसिदेंट्स हुआ तो पहले किस तरह का रियाक्शन था आपके साथ ने बिलकुल ठीक थी थी बच्ची मेरे समझ में नहीं आया कि ये क्या हुआ हमने रियर्सल की आखरी शौट ता जो अज शौट अभी में देखे आया वही शौट था उसके बाद मेरी शूटिंग तो खतम होने वाली थी और मैंने का बेटे तुम वैन में बैठो मैं रियर्सल करूंगा मैं नाच नहीं सकता तो थोड़ी रियर्सल ज्यादा लगेगी जैसे ठीक हो जाएगा अब चले आओ तो उसके बाद वाई नहीं मुझे बजह नहीं मालूम क्या है तो कहीं ऐसा दो नहीं नगता है कोई जो कहानी प्री प्लानिंग की गई है कि ती से ती दिन तर शूट करके चौट से जिन जिस दिन आप प्री शूट होना है मुझे नहीं मालूम बेटे मैं कभी ऐसे मुझे ये प्लानिंग उगरा कुछ नहीं समझता मेरे इंड़स्ट्री में दोस्त बहुत कम हैं लेकिन दुश्मान एग भी नहीं है मैं अपना काम करता हूँ मैं चला जाता हूँ इंडस्ट्री में होने के बावजूद मैं इंडस्ट्री